हेलो, Hasan Law Study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं प्रतिनिधिक दायित्व के बारे में। प्रतिनिधिक दायित्व के बारे में ये टॉपिक टॉर्ट से लिया गया है, अपकृत्य की विधि से लिया गया है। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, नीचे रेड बटन दबाएं, बिल्कुल निःशुल्क है। मेरे इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। ये जो प्रतिनिधिक दायित्व है इसका अर्थ समझिए, साधारण शब्दों में कहा जाए तो किसी दूसरे के द्वारा किए गए कार्य की जिम्मेदारी स्वयं पर लेना, या ये कहा जाए जिस व्यक्ति के द्वारा कार्य किया ही नहीं गया लेकिन उसे दायी ठहराया जाता है, उत्तरदायी ठहराया जाता है। सामान्यतः प्रत्येक व्यक्ति केवल अपने दोषपूर्ण कृत्यों के लिए दायी होता है, वह दूसरों के दोष दोषपूर्ण कृत्यों के लिए दायी नहीं हो सकता या नहीं होता है। लेकिन कुछ परिस्थितियाँ ऐसी हैं जिसमें एक व्यक्ति अन्य व्यक्ति के द्वारा दोषपूर्ण कृत्यों के लिए दायी माना जाता है, यानी कि वो कार्य उसने नहीं किया होता है लेकिन दोषी माना जाता है। इसे ही हम प्रतिनिधिक दायित्व कहते हैं। जैसे समझिए उदाहरण, जैसे सेवक है, नौकर है, सेवक द्वारा किया गया कार्य, अगर सेवक नियोजन के दौरान, नियोजन से मतलब है कि स्वामी ने कोई भी कार्य करने को दिया है, ठीक, तो नियोजन के दौरान अगर कोई कार्य किया जाता है तो उस कार्य के लिए मालिक यानी कि स्वामी जिम्मेदार रह होता है। दूसरा है साझेदारों में, ठीक, साझेदार, एक साझेदार दूसरे साझेदार के कार्य के लिए जिम्मेदार होता है। अगर एक व्यक्ति कोई अपराध करेगा तो दूसरा व्यक्ति भी उसके लिए दोषी होगा, यानी कि एक व्यक्ति अपराध करेगा तो दूसरा व्यक्ति भी जिम्मेदार होगा साझेदारी में। दूसरा एजेंट, एजेंट और मालिक। एजेंट जो होता है उसके द्वारा कोई कार्य किया जाता है तो मालिक उसका उत्तरदायी होता है, मालिक का, मालिक की जिम्मेदारी होती है। प्रतिनिधिक दायित्व इसे कहते हैं। प्रतिनिधिक दायित्व के, प्रतिनिधिक दायित्व के कारण देखिए, कारण क्या हो सकते हैं, इसके कारण क्या होते हैं देखिए। कारण में बताया गया है कि जो प्रतिनिधिक दायित्व होता है उसके दो सिद्धांतों पर आधारित था। पहले प्रतिनिधिक दायित्व जो था वो दो सिद्धांतों पर आधारित था।
इसके कारण क्या हैं ये सही रूप से स्पष्ट नहीं है। प्रतिनिधि दायित्व के कारण क्या हैं ये स्पष्ट नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे निर्णय हैं, उस निर्णयों के माध्यम से प्रतिनिधिक दायित्व का सिद्धांत का अनुमोदन किया गया है, अनुमोदन हुआ है। प्रतिनिधिक दायित्व का कारण ये है कि स्वामी सेवक से, मेन कारण देखिए, स्वामी जो होता है, स्वामी सेवक से, स्वामी सेवक से अधिक धनी होता है, अधिक धनी होता है, ये बात कही गई है, ठीक है। दूसरा दूसरा कारण ये भी है कि जो आ, सेवक होता है, सेवक वो स्वामी के लिए ही कार्य करता है, स्वामी के लिए कार्य करता है, इसीलिए भी जिम्मेदार ठहराया जाता है, ठीक है। अगर वो उसके लिए काम नहीं करता तो जिम्मेदार भी नहीं होता, ये कारण भी है। उसे अपने सेवकों के अपकृत्यों के लिए दायी ठहराया जाता है या दायी ठहराया जाना चाहिए किसे? मालिक को। ये लोकनीति और सामाजिक सुरक्षा के कारण उचित है। मालिक तथा एजेंट के देखिए, मालिक और एजेंट को, मालिक और एजेंट जो संबंध होते हैं प्रतिनिधि दायित्व के, मालिक तथा एजेंट, मालिक तथा एजेंट, ठीक। अब ये मालिक जो एजेंट होता है उनके बीच में क्या संबंध होता है देखिए, ये हैबिट, हैबिट बनाम, हैबिट बनाम बान बिन, बान बिन, बान बिन के केस में ये बात आई थी, वो सुनिए देखिए, कोई व्यक्ति जो दूसरे व्यक्ति को अपकृत करने को प्राधिकृत करता है या उससे अपकृत कराता है, ऐसे अपकृत्य के लिए इस तरह दायी होगा जैसे कि अपकृत उसी ने किया है। ऐसा होगा जैसे उसी ने यह अपकृत्य किया है, ये माना जाएगा। उदाहरण, यदि आ को बा के दोषपूर्ण कृत्य से क्षति पहुंचती है तथा यदि ये बा कहता है कि उक्त क्षति के लिए सा दायी है, तो उसके लिए ये आवश्यक है कि वो सिद्ध करे कि बा ने उस बा ने जो कृत्य किया है वह सा के एजेंट या सेवक की हैसियत से किया है। अगर मेरी ये बात समझ नहीं आई तो रिपीट करके फिर से देखिएगा इसे, तब समझ में आएगी। स्वामी का दायित्व कब उत्पन्न होगा? देखिए, स्वामी का दायित्व कब उत्पन्न होगा भाई, कैसे माने हैं? स्वामी का दायित्व कब उत्पन्न होगा, ठीक, कब उत्पन्न होगा देखिए क्या शर्तें हैं, शर्तें देखिए क्या हैं।
शर्तें ये हैं कि पहला, अपकृत करने वाला व्यक्ति सेवक होना चाहिए। सबसे पहली शर्त है कि अपकृत करने वाला व्यक्ति, जो अपकृत कर रहा है, करने वाला व्यक्ति, इसमें अपराध नहीं होता, अपकृत होता है, ठीक है। अपकृत करने वाला व्यक्ति सेवक होना चाहिए, ठीक है, सेवक होना चाहिए। सेवक अगर नहीं होगा तो ये अपराध नहीं होगा, इनके बीच में कोई संबंध नहीं होगा। दूसरा है, सेवक द्वारा किया गया कार्य अपकृत उसके नियोजन के दौरान हो। सीधी बात, सेवक द्वारा जो कार्य होगा, सेवक के द्वारा वो नियोजन के क्रम में, नियोजन के क्रम में, क्रम में होना चाहिए। अच्छा, ये नियोजन क्या है वो बताते हैं अभी। ये नियोजन क्या है? नियोजन का मतलब होता है जो कार्य उसे सौंपा गया है, मालिक ने अपने एजेंट को <coughs> जो काम सौंपा है, ठीक है, वो काम नियोजन में आ जाएगा, नियोजन के दौरान में आ जाएगा। कोई कार्य बताया और उसी कार्य को वो उसी अनुसार उसके बताए गए तरीके से कर रहा है, वो नियोजन कहा जाएगा। तीसरी बात, जो उक्त है, जो उक्त मामला है उसके द्वारा उक्त कृत्य है वो दोषपूर्ण होना चाहिए। उक्त कार्य दोषपूर्ण होना, दोषपूर्ण होना चाहिए, ठीक है, दोषपूर्ण होना चाहिए और स्वामी ने प्राधिकृत किया हो। स्वामी ने, ठीक है, मैंने भी कहा था, स्वामी ने प्राधिकृत किया हो। अच्छा, अगर स्वामी ने प्राधिकृत नहीं किया है और उसके द्वारा कोई कार्य किया जाता है तो उसके लिए स्वामी जिम्मेदार नहीं होगा, मालिक जिम्मेदार नहीं होगा अगर उसने प्राधिकृत नहीं किया है, ठीक। अब एक समझने वाली बात यह है, <coughs> यहाँ पर सेवक कौन है? सेवक मैंने बताया कि सेवक और स्वामी, सेवक कौन होता है ये देखिए, ठीक, ये भी समझना जरूरी है, कहीं क्वेश्चन आ सकता है इसमें। सेवक के बारे में आप कहते हैं सेवक क्या है, सेवक कौन है, ठीक है, ये समझिए सेवक कौन है, ठीक, सेवक कौन है। सेवक एक साधारण शब्द देखिए, सेवक एक ऐसा व्यक्ति होता है, सेवक एक ऐसा व्यक्ति होता है जो अन्य व्यक्ति द्वारा कार्य करने के लिए इन शर्तों के साथ नियोजित किया जाता है कि स्वामी के निर्देशों व नियंत्रण में कार्य करे। यानी कि अगर सरल शब्दों में कहें कि वो व्यक्ति जो स्वामी के अनुसार काम करे, स्वामी जो कहे जो बताए उसके निर्देशों निर्देशों के अनुसार कार्य करे, वो सेवक कहलाएगा, सेवक की परिभाषा में आएगा। अब स्वामी, स्वामी और सेवक के कार्य देखिए, स्वामी और सेवक के कार्य, जो स्वामी है, स्वामी व सेवक, सेवक के कार्य देखिए, इसमें यह कहा गया है जो स्वामी और सेवक के कार्य हैं वो संयुक्त भी होते हैं और पृथक पृथक भी होते हैं। नियोजन के दौरान किए गए अपकृत्यों के लिए स्वामी का दायित्व संयुक्त तथा पृथक पृथक होता है। अगर नियोजन के समय कोई कार्य किया गया है तो संयुक्त भी हो सकता है और अलग-अलग भी हो सकता है उसका उत्तरदायित्व। नियोजन के दौरान किए गए कार्य के लिए, कार्यों के लिए स्वामी प्रतिनिधि के रूप में दायी है, प्रतिनिधि के रूप में दायी ठहराया जाता है, इसीलिए उसे ये उत्तरदायी दिया गया, माना गया है, प्रतिनिधिक दायित्व से दिया गया है कि कार्य कोई और व्यक्ति कर रहा है, दायित्व किसी और व्यक्ति का है। आज की इस वीडियो में मैंने चर्चा की प्रतिनिधिक दायित्व के बारे में। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जुड़े रहिए Hasan Law Study के साथ।